नमस्कार। समसामयिक विषय पर सोचा आज अपनी बात आप सबके सम्मुख रखने का अवसर मिला है तो रख लेता हूँ। दसवीं और बारहवीं के परीक्षा परिणामों की घोषणा और उन परीक्षा परिणामों में हमारे विद्यार्थियों का शत प्रतिशत अंक लाना हर विषय में, चाहे वो हिंदी हो, अंग्रेजी हो, गणित हो या अन्य कोई विज्ञान या कला के विषय हो, इन सारे विषयों में शत प्रतिशत अंक लाना और सफलता प्राप्त करना एक निहायत और निस्संदेह उम्दा पहल और सफलता का पर्याय भी है। मैंने कभी अपने जीवन में इतने अंक कभी नहीं देखे। मेरे अपने जीवन में मैंने कभी भी एक अच्छी द्वितीय श्रेणी से मैं आगे बढ़ ही नहीं पाया। माता-पिता का हमेशा सपना रहता था कि बच्चा कभी तो प्रथम दर्जा प्राप्त कर पाए, लेकिन ये बच्चा ही ऐसा था कि कभी प्रथम दर्जे की ओर बढ़ भी नहीं पाया। पाना तो दूर की बात है। लेकिन आजकल के बच्चों को जब मैं देखता हूं कि अंग्रेजी में, हिंदी में सौ में सौ, गणित में सौ में सौ, भौतिकी में सौ में सौ, कला के विषयों में सौ में सौ, तो मुझे लगता है कि मैं कहाँ हूं। और कभी ये भी सोचने को मजबूर हो जाता हूं कि आज की यह शिक्षा व्यवस्था हमें लेकर कहाँ जा रही है। क्या अंकों के मायने बदल गए हैं? क्या अंक हमको आंक रहे हैं या हम अंकों को आंक रहे हैं? क्या हमारे अंदर के सारे अंक जिन्हें हम आंकते हैं अपनी ऊर्जा से, अपनी तन्मयता से, अपने साहस से, अपने हौसलों से, क्या वो हौसले हमारे अंदर के कम होते चले जा रहे हैं? क्या हम एक रटंत शास्त्र की ओर बढ़ते चले जा रहे हैं जहां जो भी रटा हुआ है उसे उड़ेल दिया जाए और शिक्षा व्यवस्था के नाम पर हम अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सकें? कदापि नहीं, क्योंकि अंक कभी भी जीवन को तय नहीं करते हैं। जीवन अंकों के आधार पर कभी भी बनाया भी नहीं जा सकता है। जीवन है हौसलों का, जीवन है उम्मीद का, जीवन है आपके सामर्थ्य का। आपके चलने वाले पथ पर कई सारे कांटे हो सकते हैं, लेकिन उन सारे कांटों को पार कर कर ही आप फूल तक पहुंच सकते हैं। और जीवन में कांटों का होना नितांत आवश्यक है। जब तक कांटे न हो जीवन में, तब तक उन राहों पे चलने का मतलब ही क्या है।
और परमपिता परमेश्वर से हमेशा यह अनुरोध और प्रार्थना ज़रूर करें कि आपके जीवन में कांटे अपार हों, लेकिन वह आपको हौसला, सामर्थ्य और शक्ति दे जिससे कि आप उस रास्ते की ओर आगे बढ़ सकते हैं। अंकों पर आधारित शिक्षा, बहुत सारे सोशल मीडिया में पोस्ट्स जो आए थे उसको मैं पढ़ रहा था। किसी एक छात्रा ने कहा कि एक अंक का कम होना जैसे जीवन की डोर का टूट जाना। समझ नहीं आ रहा था कि क्या परवरिश इस तरह से हो रही है कि जहाँ पर सौ प्रतिशत अंक पाने की एक जद्दोजहद या एक माहौल ऐसा बना दिया गया हो जहाँ एक अंक भी कम नहीं होना चाहिए। कितने ऐसे बच्चे हैं जो शत प्रतिशत अंक पाकर जीवन के इस जिजीविषा में सफल हैं? ऐसे बच्चे अवसाद में चले जाते हैं, ऐसे बच्चे डिप्रेशन में चले जाते हैं, ऐसे बच्चे न जाने कहाँ ज़िंदगी के इस भागम भाग के दौड़ में खो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। और उन बच्चों का क्या जिनके अंक कम आए या जो चाहा हुआ मुकाम प्राप्त नहीं कर पाए? क्या उनके प्रति हमारी जवाबदारी नहीं है? क्या उन्हें हम ये न बता सकें कि जीवन अंकों पर नहीं बल्कि जीवन अपने आप को आंकने पर है? और जो व्यक्ति इस विधा को प्राप्त कर पाता है, जो इस विधा में अपने आप को संपन्न कर पाता है, उस व्यक्ति का जीवन भी तो देखिए। न जाने कितने ऐसे अनगिनत उदाहरण हैं जहाँ पर अंक नहीं बल्कि व्यक्ति खुद को जब आंक कर आगे बढ़ता है तो वह अंकों से बड़ा हो जाता है। हमें अंकों से बड़ा होना है। हमें अपने विद्यार्थियों को यह सिखाना है कि अंक जीवन के उस मुकाम तक आपको नहीं पहुँचा सकते, लेकिन हाँ, आप अपने आप को आंक कर चलिए तो आप आग के दरिया को भी पार कर सकते हैं। यही एक विधा जो है जिसे हम स्किल कहते हैं, एडवर्सिटी स्किल, अपने विद्यार्थियों तक संप्रेषित करना है, उन्हें बताना है, उन्हें समझाना है और उनको इन सारे विधाओं में शामिल करना है। और जिस दिन आप शामिल कर लेंगे, मिलकर आगे बढ़ेंगे, वह अवसाद, वह डिप्रेशन या दुख या चिंता, इन सबसे वे हमारे विद्यार्थी परे रहेंगे और आप उनका न केवल साथ देंगे बल्कि उनकी हर गतिविधियों में आपकी ज़रूरत उन्हें हमेशा महसूस होगी। आइए एक ऐसा माहौल, ऐसा वातावरण, ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करें, बनाएँ, जहाँ पर स्व की चिंता हो, स्व को आंका जाए, न कि अंकों को आंका जाए। धन्यवाद।